हाय दोस्तों, तो यार vijaythalapathy की जो फिल्म है the greatest of all time GOAT ने मुझे तो भाई सच में थोड़ा सा सरप्राइज कर दिया यार। नहीं, सैटरडे का जो कलेक्शन था, मैं मानता हूँ कि सैटरडे का कलेक्शन बढ़ता है और जो कि बढ़ा ये ये और मैं खुश हूँ कि इस मतलब ये फिल्म का कलेक्शन बढ़ा। हालांकि हम जानते हैं कि मे बी देखो जो बजट है इसका आ, वो थोड़ा सा बहुत बड़ा ही प्रॉब्लमेटिक है। बट यार देखो फर्स्ट डे लगभग नेट कलेक्शन वाइज बोल रहा हूँ मैं 50 करोड़ के आसपास था, दूसरा दिन 27 या 25 26 था, 76 में आप कर लो भाई 35 करोड़ ऐड, यानी कि तीन दिन में भाई इवन 40 करोड़ ऐड कर लो, आ-, आसपास बोल रहा हूँ मैं, तीन दिन में लगभग 105 करोड़ से लेके 110 करोड़ का नेट कलेक्शन आया है। अरे कल आया है भाई 35 करोड़ का नेट कलेक्शन, जो कि बहुत, देखो मैं ये बोल रहा हूँ कि जो निगेटिव रिव्यूज़ आए हैं, देखो मैं सिंपल सी बात बोल रहा हूँ, इसको मैं क्यों ग्रेड बोल रहा हूँ, देखो रिव्यूज़ अच्छे नहीं आए आपने देखा, और मूवी भाई सेकंड डे थोड़ी डाउन हो गई, फर्स्ट डे के तुलना में बहुत डाउन हो गई, और तीसरे दिन अब क्योंकि रिव्यूज़ अच्छे नहीं आए, और मैं मानता हूँ कि अब सैटरडे था तो थोड़ा तो बढ़ेगा, बट ये अच्छा बढ़ा है, मैं ये बोल रहा हूँ। तो क्या ये अगले वीक राज करेगा? क्योंकि भाई कल तमिल में, अकेले तमिल में 30 करोड़ के आसपास अगर आया है, हिंदी में दो ढाई करोड़ के आसपास आया है, तेलुगु में कम आ रहा है, ते-, हिंदी में अच्छा ही आ रहा है तेलुगु की तुलना में कंटिन्यू, तेलुगु सिर्फ पहले दिन अच्छा गया था। तो क्या लगता है, लेकिन नहीं, पर एक बात है ना प्रैक्टिकली कि इसका जो बजट है, देखो अब कुछ लोगों का ये कहना है, कुछ बंदों से हम जब बात हुई थी उनका ये कहना है कि देखो भाई वर्ल्ड वाइड में ये ग्रॉस कर लेगी 400 प्लस, 400 के या 500 करोड़ प्लस कर लेगी, शायद मैं भी ये एग्री करता हूँ। बट यार मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, मुझे लगता है तुम्हें मंडे तक इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे एक फ़िलहाल फिर भी डाउट है, क्योंकि जब रिव्यूज़ वर्क नहीं कर रहे ना आपके, तो मंडे को मूवी डाउन होगा यार। मैं नहीं चाहता हूँ कि डाउन हो, लेकिन मैं प्रैक्टिकल भी बात करूँगा ना, मैं हवा में, हवा में तो नहीं बोल सकता। आज मैं फिर भी बोल रहा हूँ कि आज भी ये 40 क्या 50 करोड़ भी मान के चलो, तो 4 दिन में ये नेट कलेक्शन वाइज 140 से 150 करोड़ आ रही है, आज का मैं प्रेडिक्शन कर रहा हूँ। लेकिन क्या अगला क्या नेट कलेक्शन वाइज आ रही है, बजट है 400 करोड़, आगे क्या मंडे से क्या? आप जानते हो तमिल ऑडियंस का भी एक खासियत है, मंडे को पूरा का पूरा नीचे आ जाता है मार्केट, ना के बराबर हो जाता है। अब म-, अगर देखो हिंदी तेलुगु से इसका कोई उ-, उम्मीद है ही नहीं, जो भी है तमिल से, और तमिल फिल्में भी इतनी जाती नहीं है। जब ऐसे रिव्यूज़ आते हैं तो भाई ये अगर 200 करोड़ भी नेट कलेक्शन जाएगी तो बहुत बड़ी ब-, अचीवमेंट है। अब यहाँ पे अपना अपना अगर मैं सोचूं, सोचूं, देखो जो बॉलीवुड का रूल रहता है बॉक्स ऑफिस इंडिया का, उस अकॉर्डिंग तो ये नहीं चल रही फिर।
और देखो भाई, मैं सीधा बोल रहा हूँ, ये मुझे बाकियों के वर्डिक्ट नहीं पता, मैं सीधा बोल रहा हूँ, बीस्ट नहीं चली थी। कुछ लोगों का ये कहना है थलापति के सारे फिल्में हिट थे। भाई बीस्ट या रॉ जो वो फिल्म आई थी वो चली नहीं थी, वो उसको टैग नहीं है, वर्डिक्ट हिट का नहीं है उसको, मैं सीधा बोल रहा हूँ आपको। और भी कुछ, हाँ सिर्फ लियो अच्छी चली थी, या मैं क्लियरली बोल रहा हूँ आपको, बहुत सी फिल्मों के वर्डिक्ट उनके वो अपने ही मन से देते हैं या फ़ैन क्लब्स देते हैं। नहीं चली थी, नहीं चली थी भाई। अभी भी इसकी जो हालत है ना, अभी तक ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, फिर भी पहले चार दिन सही है। आज का भी मैं बोल रहा हूँ चालीस से पचास करोड़ आएगा, चालीस भी मान के चलो तो ये एक सौ पचास करोड़ वैसे भी जा रही है नेट में। चार दिन में इसका एक सौ चालीस से एक सौ पचास करोड़ नेट कलेक्शन आना, चार दिन तक सब कुछ सही है। इसकी सब नज़रें, इसका जो टिकने वाली है या नहीं, फिफ्थ डे पे डिपेंड करता है, मंडे, बस उससे पहले हम नहीं बोल सकते। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, अभी हम आप लोग जो फ़ैन लोग हैं इसके, वो सेफ है भी चार दिनों के बाद, पर पाँचवें दिन पे इम्पोर्टेंट है। तो अभी ये फिल्म सेफ है, सेफ नहीं भी है, हाँ ये वाला एंगल है। अभी अभी कुछ भी नहीं बोल सकते। चौथे दिन तगड़ा जाने के बाद भी आप सेलिब्रेट नहीं कर सकते, क्योंकि फिफ्थ डे पे सब कुछ डिपेंड है, ये समझ जाओ। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। देखो भाई, जो सच है वो मैं बात करूंगा आपको, आप लोग जानते हो। एट प्रेजेंट मूवी चार दिन में सक्सेसफुल है, फिफ्थ डे क्या होगा वेट करना पड़ेगा।